Hello, welcome. Let's discuss class 11 miscellaneous exercise chapter 1. So question number 1. Decide among the following sets which set are subset of a one and another. So यहाँ पर इस सेट दिया हुआ है और बताना है कि कौन सा सेट जो है एक दूसरे के सबसेट है। तो चलिए करते हैं।
सो, यहाँ दिया हुआ है कि ए जो इक्वल है x such that x real number में बिलोंग कर रहा है और x satisfy कर रहा है ये इक्वेशन को। और b दिया हुआ है टू फोर सिक्स, सी दिया हुआ है टू फोर सिक्स एट और डॉट डॉट डी दिया है सिक्स। सो यहाँ पर ही हम लोग पहले ये जो सेट बिल्डर फॉर्म में दिया हुआ है इसे चेंज करेंगे रोस्टर फॉर्म में, और ये जो x square minus eight x plus twelve है इसको फैक्टराइज करेंगे। तो हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं कि इसे फैक्टराइज कर, कैसे करते हैं। तो मल्टीप्लाई करके ट्वेल्व लाना है, ऐसा कोई नंबर लेना है और माइनस एट लाना है ऐड या सब्सट्रैक्ट करके। तो चलिए करते हैं। सो हम सिक्स और टू अगर लेते हैं तो six x minus two x plus twelve equal to zero. तो यहाँ देख सकते हैं कि माइनस सिक्स माइनस टू क्या हो गया, माइनस एट, और मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स टू ज़ा twelve, okay, minus minus plus. So इसे जब हम लोग सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, x minus six minus two x minus six equal to zero. तो एक बार आ गया x minus two equal to zero और एक बार आ गया x minus six equal to zero. तो एक्स का वैल्यू क्या आ गया, यहाँ से टू आ जाएगा और यहाँ से सिक्स आ जाएगा। ओके, तो ए, ए जो है इसके पास कितने एलिमेंट हो गए, एक एलिमेंट हो गया टू और एक एलिमेंट हो गया सिक्स। ओके, अब देखते हैं हम लोग कौन सा सेट जो है किसके सबसेट है। ए के पास दो एलिमेंट हो गए टू और सिक्स। यहाँ देख सकते हैं बी के पास भी टू और सिक्स एलिमेंट है। ये किसका पार्ट है, तो बी का भी, बी का पार्ट है, तो ए क्या होगा, सबसेट हो जाएगा बी का। ओके, और देख सकते हैं यहाँ पर ही सी में भी क्या है, टू और सिक्स एलिमेंट है, तो ए जो है वो छोटा ही टुकड़ा तो है सी का, तो ए सबसेट हो जाएगा किसके, सी के। ओके, नेक्स्ट यहाँ देखिए ए के पास क्या है, टू सिक्स एलिमेंट है, लेकिन डी के पास सिर्फ सिक्स है, तो ये सबसेट नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट बी के पास आते हैं, तो बी देखिए बी के पास क्या है, टू फोर सिक्स, तीन एलिमेंट है। सी के पास क्या है, टू फोर सिक्स है और भी ज़्यादा एलिमेंट है, तो ये टू फोर सिक्स किसका टुकड़ा हो जाएगा, किसका पार्ट हो जाएगा, सी का। तो लिख सकते हैं क्या, बी सबसेट होगा किसके, सी के। ओके, डी के पास तो एक ही एलिमेंट है, तो ए इसका सबसेट नहीं होगा। नेक्स्ट आते हैं सी के पास, तो सी के पास बहुत सारे एलिमेंट है, लेकिन और किसी के पास सी उतने एलिमेंट नहीं है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग डी के पास, तो डी के पास देखिए सिक्स है, ए के पास भी सिक्स है, तो डी क्या है, एक पार्ट है, एक टुकड़ा है किसके, टू और सिक्स एलिमेंट का, तो डी सबसेट हो गया ए का। डी जो होगा वो सबसेट हो जाएगा बी का भी।
और डी जो होगा वो सबसेट हो जाएगा सी का भी। सो आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा। अगर सबसेट नहीं पता है क्या होता है तो आगे एक्सरसाइज 1.6 तक करा दिया गया है, प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ जाकर आप चेक कर सकते हैं एक्सरसाइज ऑल।